Everyone, welcome to Beat the Street. आज हम बात करने वाले हैं BANDHAN BANK के बारे में। इस वीडियो में हम लोग BANDHAN BANK से रिलेटेड सारी जानकारी जानेंगे और आपको बताएंगे उसके फंडामेंटल्स, यहाँ पे फिनेंशियल एनालिसिस करेंगे, साथ ही में उनके बिजनेस का एनालिसिस करेंगे, कहाँ कहाँ लोन दिया है, कैसे दिया है, एन पी ए वगैरह कितना है, इंटरेस्ट मार्जिन वगैरह कितनी, लोन बुक कितनी है, डिपॉजिट्स वगैरह सारी चीज़ें। साथ ही में हम लोग उसका टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे और साथ ही में जो अदर अपडेट्स है, यानी कि कुछ जो रिसेंट में न्यूज़ वगैरह आई है BANDHAN BANK से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और जानेंगे पूरे BANDHAN BANK के बारे में कि अभी क्या चल रहा है और आने वाला क्वार्टर या फिर आने वाली ग्रोथ उसमें कैसे हो सकती है। और एंड में आपको बताएंगे कि शेयर प्राइस पे उसका कितना इंपैक्ट आ सकता है। अगर हम बात करें बाय, सेल, होल्ड, आपको क्या करना चाहिए, target price क्या होनी चाहिए लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो के दौरान डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आप हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े, जो कि यहाँ पे एक मार्केट टिकर है जिसके अंदर हम लोग सारी चीज़ डिस्कस करते हैं और वो एक ऑटोमेटेड फीड के थ्रू यहाँ पे अपडेट होता है। अगर आप देखोगे तो सारी जो न्यूज़ वगैरह होती है ये ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर के थ्रू बड़े बड़े प्लेटफॉर्म से यहाँ पे आके अपडेट हो जाती है। मतलब यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है, ये जो चैनल है, यहाँ पे हम लोग कुछ नहीं करते, बट ये एक ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर हम लोग ने डाल रखा है। यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे बड़े बड़े न्यूज़ प्लेटफॉर्म से आके अपडेट हो जाती है, भले वो ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हो या कोई भी बड़ा मैनेजमेंट कॉन कॉल हो, सारी चीज़ें फंडामेंटल एनालिसिस और क्यू फोर के या फिर स्टॉक मार्केट के सभी अपडेट्स यहाँ पे अपडेट हो जाते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे सर्च कीजिए या फिर लिंक इन डिस्क्रिप्शन के थ्रू आप जा सकते हैं Telegram चैनल के। यहाँ पे बात करेंगे यहाँ पे BANDHAN BANK की। ओवरऑल पहले मैं बात बता दूं, रिजल्ट्स काफ़ी ख़राब रहे हैं। दो चीज़ें हैं, एक तो नेट प्रॉफिट और दूसरा एसेट क्वालिटी। ये दो बहुत बड़े यहाँ पे कंसर्न्स आ गए हैं। कंपनी ने यहाँ पे जो पोस्ट किए हैं वो सारे थोड़े ख़राब रहे हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें, कंपनी ने यहाँ पे एक रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया है, बट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं थोड़ी और चीज़ों की और डीप डाइव करते हैं और एक एक चीज़ को समझते हैं। अगर हम बात करें, कंपनी का pre provisioning operating profit पच्चीस परसेंट से बढ़ता है, जो कि छः हज़ार आठ सौ पचपन करोड़ है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ क्यों कंपनी यहाँ पे प्री प्रोविजनिंग प्रॉफिट बता रही है, जबकि यहाँ पे उसे बचाना चाहिए था नेट प्रॉफिट। हेडिंग यहाँ पे कंपनी हमेशा वो देती है जो सबसे अच्छा फिगर होता है, क्योंकि यहाँ पे इनके प्रोविजंस बढ़ गए हैं तो ये नेट प्रॉफिट नहीं बता सकते। नेट प्रॉफिट लगभग लगभग अस्सी परसेंट से कम हो गए, ठीक है ना, इसलिए हमेशा ये हेडिंग वही देते हैं ना जो अच्छी होती है। और वहीं पे डिपॉजिट की ग्रोथ बताइए जो कि छत्तीस परसेंट है, मतलब जो जो फिगर डबल डिजिट में बढ़ रहे थे ना वो कंपनी ने बता दिए। चलिए हम लोग फिर भी सारी चीज़ें जान लेंगे। डिपॉजिट्स ग्रोथ बात कर चुके हैं, लोन पोर्टफोलियो यहाँ पे इक्कीस परसेंट से बढ़ा है। कासा रेशो के अंदर अगर आप कासा की ग्रोथ बात करें पहले तो साठ परसेंट की ग्रोथ है और वहीं पे कासा रेशो तैंतालीस परसेंट हो चुका है अगर आप देखोगे। उसी के अलावा कंपनी ने इस क्वार्टर के अंदर पाँच लाख नए कस्टमर ऐड किए और उनतीस लाख कस्टमर्स यहाँ पे ओवरऑल इनका कस्टमर बेस यहाँ पे पूरे साल में ऐड किया गया। ओवरऑल इनका जो कस्टमर बेस है वो दो पॉइंट ज़ीरो तीन करोड़ का है। अभी कस्टमर बेस मतलब क्या हुआ, बेसिकली लेने वाले और जमा कराने वाले सब आ गए इसमें। अगर हम बात करें जी एन पी ए की, जो यहाँ पे कंपनी का छह पॉइंट आठ परसेंट रहा है अगेंस्ट यहाँ पे सेवन पॉइंट वन परसेंट जो परफॉर्मा बेसिस पे था।
और वहीं पे अगर आप पिछले यहाँ पे साल से इसको डिस्कस करते हैं तो वो वन पॉइंट फाइव परसेंट था। मतलब अगर आप वाई ऑन वाई बेसिस पे देखोगे तो कंपनी के यहाँ पे जी एन पी ए बढ़ गए हैं। वहीं पे अगर हम बात करें नेट एन पी एस की तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट रहा है नेट एन पी ए, जो कि पिछले क्वार्टर से बढ़ गया है और यहाँ पे पिछले साल से भी बढ़ गया है। अब यहाँ पे आप लोग को कंफ्यूजन होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है कि जी एन पी ए तो यहाँ पे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कम हो रहा है, बट एन पी ए यहाँ पे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे बढ़ रहा है। सिंपल सा रीजन है, एन पी ए और जी एन पी ए का फ़र्क क्या होता है। देखो यहाँ पे आप सिंपल सी चीज़ समझो, ये अपना एन ये हो गया अपना जी एन पी ए, इसमें से माइनस किए प्रोविजन तो ये आ गया अपना एन पी ए, ठीक है। तो अभी बैंक को यहाँ पे जितने जी एन पी एस हुए हैं ना, उतना यहाँ पे बैंक ने प्रोविजन नहीं बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे बैंक ने अपने प्रोविजंस को यहाँ पे बढ़ाया नहीं है, तो इसलिए बैंक की जो नेट एन पी ए की वैल्यू है वो बढ़ गई है, ठीक है। तो मान लो ये इस तरीके से हुआ है, कुल मिला के प्रोविजन कम होने के कारण नेट एन पी ए ज़्यादा दिख रहा है और इसलिए जी एन पी ए कम दिख रहा है। ये एक ओवरऑल ऐसा कैलकुलेशन है, ठीक है। वहीं पे अगर आप देखोगे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो है twenty three point five percent है, जो कि काफ़ी अच्छा है। उसी के अलावा बैंक ने यहाँ पे अपने माइक्रो लैंड बैंकिंग पोर्टफोलियो जो है उसके अंदर तीन सौ अट्ठासी करोड़ का यहाँ पे करीबन प्रोविजन बना रखा है। इंटरेस्ट रिवर्सल जो हुआ है अगर आप देखोगे पाँच सौ पच्चीस करोड़ का यहाँ पे एक सीधा हिट है। अब ये क्यों हिट है? ये एन पी ए रिकॉग्निशन के कारण है। बैंक्स ने अपने कुछ नए एन पी ए डिक्लेयर करी हैं, जिसके कारण यहाँ पे उन पे यहाँ पे पाँच सौ पच्चीस करोड़ का इंटरेस्ट रिवर्स कर दिया गया है। किसी भी एन पी ए पे कंपनी यहाँ पे कोई भी बैंक आर बी आई के रूल्स के मुताबिक इंटरेस्ट बुक नहीं कर सकती है और ना ही अपनी प्रॉफिट एंड लॉस में शो कर सकती है। उसी के अलावा टोटल बैंक ने यहाँ पे जो छह सौ सत्रह करोड़ की यहाँ पे लोन्स की रिस्ट्रक्चरिंग करी है आर बी आई के मुताबिक, और वो सारी चीज़ें जो कि ओवरऑल यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे total portfolio of the bank का यहाँ पे अगर आप देखेंगे zero point seven one percent है। तो ये सारी चीज़ें बैंक ने यहाँ पे एक रुपये का यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है, तो ये सारी चीज़ें हो गई है। अगर हम बात करें हाईलाइट्स फॉर the यहाँ पे क्वार्टर एंडेड की, नेट इंटरेस्ट इनकम की अगर हम बात करें फोर पॉइंट सिक्स परसेंट से बढ़ती है, नॉन नॉन इंटरेस्ट इनकम जो है वो फिफ्टी सेवन परसेंट से बढ़ती है। अब ये क्या होता है, नॉन इंटरेस्ट इनकम है ना हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। क्यों? क्योंकि बैंक का ये मेन काम नहीं है। बैंक ने कुछ अपनी सिक्योरिटीज़ वगैरह में पैसा इन्वेस्ट किया होगा, उसमें जो गेन आ गया वो वन टाइम गेन होता है। तो कभी भी नॉन इंटरेस्ट इनकम को आप ये मत चलिए, हमेशा नेट इंटरेस्ट इनकम जितने रेट से बढ़ रहा है ना वो बैंक की एक्चुअल परफॉर्मेंस है। वहीं पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट एट परसेंट है। उसी के अलावा अगर अपन ये देखें एन I am अगर हम बात करते हैं one time reversal on account of ये होता है, अगर वन टाइम एक्सपेंस को ये हटा दे तो एट पॉइंट एट परसेंट होता है। अगर आप बात करो पिछले क्वार्टर में यहाँ पे अगर पिछले साल कितना था तो एट पॉइंट वन परसेंट था। तो ये सारी हाईलाइट्स थी ओवरऑल। वहीं पे अगर आप देखोगे पूरे ईयर एंडेड की हाईलाइट्स दे रखी है, इसमें फटाफट बात कर लेते हैं। नाइनटीन पॉइंट सिक्स से बढ़ती है इनकी अगर आप देखोगे तो नेट इंटरेस्ट इनकम, और ओवरऑल यहाँ पे नॉन इंटरेस्ट जो इनकम है वो यहाँ पे थर्टी सिक्स परसेंट से बढ़ता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इनका ट्वेंटी फाइव परसेंट से बढ़ा। नेट इंटरेस्ट मार्जिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सेवन पॉइंट एट परसेंट रहता है, जो पिछले साल यहाँ पे एट पॉइंट वन परसेंट था। टोटल बैंक की जो एडवांस बुक है ट्वेंटी वन परसेंट से बढ़ती है।
Total deposits thirty six percent से बढ़ते हैं। ग्रॉस एन पी एस अभी बैंक की बुक्स में कितने हैं, पाँच हज़ार सात सौ सत्तावन करोड़ के एन पी ए हैं जो पिछली बार से बढ़े। और वहीं पर अगर आप देखोगे तो नेट एन पी ए अट्ठाईस सौ करोड़ के हैं जो यहाँ पे पिछली बार सत्रह सौ अड़तीस करोड़ थे। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ये सारी चीज़ों को देखते हो तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है थोड़ी वीक है, क्योंकि यहाँ पे एन पी एस ने यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करी है। वो कैसे है ये देखो, अगर आप यहाँ पे थोड़ा बहुत अगर ये देखोगे ना, ये क्यू ऑन क्यू बेसिस का एनालिसिस है, ठीक है। ये अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको पता पड़ेगा। टोटल इनकम अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पिछले क्वार्टर से ख़राब रही है, वहीं पे पिछले साल से अच्छी रही है। बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी यहाँ पे बैंक का ख़राब रहा है, ठीक है। और वहीं पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट पिछले साल से अच्छा रहा है। और पैट की अगर बात कर ले तो ये सीधा अस्सी परसेंट का प्रॉफिट फॉल होता है। छः सौ बत्तीस करोड़ का पिछली बार प्रॉफिट हुआ था, बट यहाँ पे अभी जो प्रॉफिट होता है वो केवल सौ करोड़ का होता है। उसके पीछे जो मेजर रीज़न है वो यहाँ पे सीधा सीधा यहाँ पे कंपनी ने एन पी एस वगैरह के रिगार्डिंग एक हिट लिया है जो करीबन पंद्रह सौ साठ करोड़ सोलह सौ करोड़ का है, और वो यहाँ पे उसके कारण ही बहुत बड़ा इम्पैक्ट आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इंटरेस्ट, और उसी के अलावा एक पाँच सौ अड़तीस करोड़ का इम्पैक्ट यहाँ पे लिया है सत्रह सौ सत्तावन करोड़ में, ठीक है। उसी के बाद अलावा अगर आप देखोगे तो ये अदर रेशोज़ है, ये बैंक के अपने अगर देखेंगे ये कासा रेशो तैंतालीस परसेंट है, नेट इंटरेस्ट मार्जिन आप देखोगे तो सिक्स पॉइंट एट परसेंट है, cost to income ratio thirty two percent है जो पिछली बार से बढ़ा है। अगर ये कॉस्ट टू इनकम रेशो जितना बढ़ता है उतना ख़राब है, ठीक है। वहीं पर अगर आप देखोगे आर ओ ए अगर आप देखोगे तो यहाँ पे return on asset zero point four percent और return on equity two point four percent है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो चीज़ें है ना, ये तीनों चीज़ें आपको बताती है कि एसेट क्वालिटी कितनी ख़राब हुई है। यहाँ पे अगर आप देखोगे सी ए आर पिछले साल से और पिछले क्वार्टर से कितना ख़राब हुआ है, G N P A, N P A ये सारे कितने यहाँ पे ख़राब हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल आप देखोगे ना तो एन पी ए में आप नेट एन पी ए को लो, नेट एन पी ए आपको बेस्ट परफॉर्मेंस दिखाएगा। देखो जी एन पी ए ज़्यादा हो गए तो एन पी ए भी ज़्यादा होने चाहिए, प्रोविजनिंग भी ज़्यादा होनी चाहिए थी। अगर ऐसा होता तो यहाँ पे आपका ये सारी चीज़ें, अगर जो एन पी ए होता ना तो वो इतना यहाँ पे नेट एन पी ए इतने फ़र्क नहीं आते। बट यहाँ पे क्या हुआ है कि बैंक ने अपने जो प्रोविजंस हैं वो वो बहुत बढ़ गए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसी के अलावा यहाँ पे जो इनके सी ई ओ हैं और एम डी हैं मिस्टर चंद्रशेखर GHOSH, उनका क्या कहना है हम लोग बात कर लेते हैं। अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पे बोलते हैं कि बहुत ही पॉजिटिव नोट ग्रोथ और कलेक्शन के साथ यहाँ पे बैंक ने इस साल को ख़त्म किया है। वहीं पे यहाँ पे कंपनी के जो एक्सेलरेटेड प्रोविजनिंग और राइट ऑफ्स है वो बढ़ गए हैं। अगर आप देखोगे बैंकिंग आउटलेट्स वगैरह नेटवर्क इनकी ग्यारह सौ सैंतालीस ब्रांचेज हैं। और वहीं पे अगर आप देखोगे we remain cautious but यहाँ पे confident about the second ninety जो अपना वो है कोविड नाइन्टीन वेव के कारण। वहीं पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे और बाकी सारी चीज़ें क्या है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ वगैरह कितने हैं वो बताएं बैंक ने। टोटल लगभग पचास हज़ार लोगों का इनका एम्प्लॉय बेस है। तो ये सारी चीज़ें थी। ओवरऑल आप यहाँ पे देखोगे तो ये परफॉर्मेंस ख़राब रही है। अगर आप यहाँ पे एसेट क्वालिटी पे देखते हो तो वो ही बहुत बेकार हो चुकी है। उसी के अलावा यहाँ पे एक दो और चीज़ें जो हम लोग यहाँ पे पता पड़ेगी हमको, कलेक्शन एफिशिएंसी जिसका नाम है वो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन से पता पड़ेगी। कलेक्शन एफिशिएंसी में भी यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, जिसके कारण यहाँ पे ओवरऑल इम्पैक्ट देखने को मिला है। अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें लोन पोर्टफोलियो ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे अभी ये है अपना इनका जो ओवरऑल बिजनेस है उसका डाइवर्सिफिकेशन है। यहाँ पे जो बैंक के दो जगह हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा काम होता है वो है वेस्ट बंगाल और असम। तो उसी के अलावा यहाँ पे इंडिविजुअल लोन्स का ये सारा वो पोर्टफोलियो है और ये शेयर है कि कहाँ पे कितना दे रखा है और कैसे है। न्यूली एडेड बोरोवर्स कहाँ से आते हैं, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल से सबसे ज़्यादा आते हैं। उसी के अलावा इंडिविजुअल लोन से कहाँ से आते हैं लोग बाग, तो वो है ये सारी चीज़ें। अगर आप देखोगे कलेक्शन एफिशिएंसी जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, तो यहाँ पे कलेक्शन एफिशिएंसी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। वो कैसे है मैं आपको बताता हूँ। अगर आप देखोगे, अगर कलेक्शन एफिशिएंसी पहली बात तो एक्सक्लूडिंग अरियर्स है, ठीक है, मतलब जिन लोगों ने यहाँ पे पैसा नहीं दिया है उसके अलावा है, ठीक है। अभी कलेक्शन एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, मान लीजिए बैंक को सौ रुपये मिलने थे इस साल इस क्वार्टर में, अब इनको मिलते हैं केवल पचानवे रुपये। मान लीजिए पाँच रुपये बैंक को रिसीव नहीं हुए, तो ये कलेक्शन एफिशिएंसी होता है, ठीक है। तो ये इनका जो कलेक्शन एफिशिएंसी पचानवे परसेंट रहा है, जो पिछली बार से बड़ा है। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अभी अगर अपन देखते हैं, अभी ये ये एन पी एस वगैरह और रिटर्न ऑफ बोरोवर्स के साथ था, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो पार्ट पेइंग है, फुल पेइंग है, इनको मिला के ये करीबन इतना हो जाता है, ऐसा है। वहीं पे अगर आप देखोगे वेस्ट बंगाल के अलावा जो असम है उसका जो कलेक्शन एफिशिएंसी रेशो है वो तिरासी परसेंट है। और अभी कलेक्शन एफिशिएंसी इसलिए ख़राब हो रहा है क्योंकि second wave of corona virus आ रहा है। ये क्वार्टर फोर के हालात ऐसे हैं, मतलब सौ रुपये अगर बैंक को मांगने तो उसमें से तिरासी लोग ही सौ रुपये मांगते हैं तो तिरासी रुपीज़ ही मिल रहे हैं। बट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कितना ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है जब यहाँ पे आप second wave of corona virus में क्यू वन में क्या हालत होगी असम के अंदर, वो आप समझ सकते हो। तो इनका कलेक्शन एफिशिएंसी एक बहुत बड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम है। मतलब एसेट क्वालिटी में अपन ने देखा G N P A N P A खराब है, और जो बैंक के जो कस्टमर्स है, एग्जिस्टिंग कस्टमर जो अभी तक एन पी ए नहीं है, वो भी यहाँ पे यहाँ पे पैसा जल्दी से नहीं दे रहे। तो ये सारी चीज़ें। वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे नाइन्टी डे प्लस यहाँ पे अगर आप देखोगे और बाकी जो बैंक्स के वो हैं, तो यहाँ पे असम में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। अगर आप देखोगे ये बेसिकली ओवरड्यू है कि कितने कितने दिन से लोगों का पैसा बाकी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एट टू थर्टी डेज़ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कि, कितने लोग यहाँ पे टोटल ऑफ कितना परसेंटेज यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लोन बुक का बाकी है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो असम में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो असम की जो लोन बुक है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो ये सारी चीज़ें हैं। वहीं पर अगर आप देखोगे एन पी ए यहाँ पे अगर अपन देखते हैं तो ये एन पी ए का ओवरऑल यहाँ पे है। Payment behaviour in N P A portfolio अगर आप देखते हैं तो एन पी ए में कितने लोगों ने अपना जो है ये सारी चीज़ें हैं।
तो अगर आप देखोगे ना तो एन पी ए पोर्टफोलियो में क्या क्या हो रहा है वो ये सारी चीज़ें, किसी लोगों ने थोड़ा बहुत यहाँ पे पैसा चुकाया है तो ये सारी चीज़ें हो रही है। और वहीं पे अगर आप देखोगे कितने कितने लोगों ने कितना कितने रुपए दिया है तो वो यहाँ पे आप देख सकते हो। बेसिकली यहाँ पे पार्ट पेइंग का मतलब क्या होता है कि पार्ट पेइंग मतलब थोड़ा थोड़ा पैसा चुकाना चालू कर दिया, और फुल्ली पेड कितने, केवल यहाँ पे बहुत कम है, five point eight nine billion है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। वहीं पे अपन देखते हैं टोटल डिसबर्समेंट इनके बहुत कम हो गए, मतलब जो नया बिजनेस दिया है ना वो बहुत कम है। तो न्यू लोन बुक जो एडेड है वो केवल two point six billion rupees हो गई है। टॉप अप लोन्स अगर आप देखते हो तो वो भी यहाँ पे ओवरऑल कम हो गए हैं, ठीक है। Number of borrowers availed as a percentage of borrower, ये आप देखोगे तो ये बिल्कुल बिजनेस भी यहाँ पे ठप हो गया है। वहीं पे आप टॉप अप लोन्स वगैरह देखोगे ना तो यहाँ पे ये जो जो as a percentage as a percentage of portfolio on the quarter, तो ये भी यहाँ पे कम हुआ है। तो बेसिकली टॉप अप लोन्स का मतलब क्या होता है, जो अपना एक एग्जिस्टिंग बोरोवर जब भी लोन लेता है तो वो टॉप अप लोन कहलाता है, ठीक है। उसी के अलावा यहाँ पे डिसबर्समेंट पर बोरोवर कितना हुआ है तो यहाँ पे सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का वो हुआ है। Number of active loans per borrower कितने हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे वन पॉइंट वन सिक्स अगर आप देखोगे तो number of active loans per borrower है। और वहीं पे अगर आप देखते हैं बाकी सारी चीज़ें, ये थोड़ा अलग ही ग्राफ है जिसमें हम लोग ज़्यादा ये अपने को इम्पैक्ट नहीं करेगा। उसके अलावा अगर हम देखें बिजनेस एंड फाइनेंशियल ओवरव्यू में तो ये बैंकिंग आउटलेट्स वगैरह हैं और ये सारी चीज़ें। अभी ये बैंकिंग आउटलेट्स में हम लोग को ज़्यादा देखना नहीं है, मैंने आपको बता दिया कि मोस्टली इनका काम यहाँ पे जो होता है वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ईस्टर्न में होता है, जिसमें भी असम और वेस्ट बंगाल से होता है। और ये सारी चीज़ें ये बैंकिंग आउटलेट्स वगैरह हैं। वहीं पर अगर आप देखोगे टोटल एडवांसेस वगैरह, ये एसेट बुक है और यहाँ पे कैसे कैसे ये मूव ऑन हो रही है और कैसे कैसे है, मार्च ट्वेंटी वन में लोन्स वगैरह कितने से हैं और किधर से हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। कंज्यूमर बैंकिंग और वो सारी चीज़ें अगर आप देखोगे तो ये ओवरऑल इनके जो लोन्स का यहाँ पे शेयर है वो यहाँ पे दे रखा है कि किससे कितना कितना लोन दे रखा है। वहीं पे अगर अपन देखते हैं इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर बिजनेस, जो बेसिकली ये नए नए बिजनेस को लोन देती है, ये सबसे बड़ा बिजनेस इनका होता है। वहीं पे अगर आप देखते हैं यहाँ पे हाउसिंग फाइनेंस जो एक दूसरा सेगमेंट है उसका यहाँ पे चिट्टा बिट्टा दे रखा है। फिर अगर आप देखोगे कॉमर्शियल बैंक और रिटेल बैंकिंग के अंदर कैसे काम हुआ है वो या ये या सारी चीज़ें हैं। बात करेंगे लाइबिलिटीज़ प्रोफाइल की, तो डिपॉजिट ग्रोथ जो अगर आप देखते हो तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डिपॉजिट्स यहाँ पे छत्तीस परसेंट से बड़े हैं, जो कि यहाँ पे एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। और रिटेल जो रिटेल डिपॉजिट्स है वो यहाँ पे उन्यासी परसेंट से बड़ी है, खासा ग्रोथ की अच्छी खासी ग्रोथ है। और एवरेज बैलेंस कितना मेंटेन हो रहा है अभी यहाँ पे करीबन एक लाख नौ हज़ार हो रहा है। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे पर कस्टमर जो पहले यहाँ पे दो लाख होता था वो अब यहाँ पे एक लाख नौ हज़ार हो गया है। वहीं पे टोटल इनकम वगैरह हम देख चुके हैं, पैट और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वगैरह सब कुछ देख चुके हैं, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, स्प्रेड और ये सारी चीज़ें देख चुके हैं, R O A, cost to income ratio, operating expense वगैरह देख चुके हैं। अभी अपन देखते हैं जी एन पी ए वगैरह भी, ये जो सारी चीज़ें हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस करी है कि कैसे कैसे जी एन पी ए के अंदर मूवमेंट हो रहा है। और वहीं पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे करीबन करीबन ये पूरा प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट है। बैलेंस शीट वगैरह में अगर अपन देखते हैं ओवरऑल बोरिंग्स कितनी है, तो यहाँ पे बोरिंग्स जो है बैंक की वो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बढ़ गई है थोड़ी सी, तो ये भी एक अदर प्रॉब्लम है, ठीक है। और वहीं पे डिपॉजिट्स वगैरह तो ठीक है, वो तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बाकी बैंक की क्रेडिट रेटिंग है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें हो रही है। ओवरऑल जो क्रेडिट रेटिंग है वो लगभग स्टेबल है और डबल ए के उसमें है। फिर मैनेजमेंट के बारे में दे रखा है और फिर ई एस जी वगैरह चीज़ें दे रखी है। इसमें एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि बैंक ने इस बार कितने करोड़ों का लोन राइट ऑफ किया है, वो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे जो राइट ऑफ हो गया बेसिकली, मतलब जो बैंक ने इसको डिक्लेयर कर दिया है कि यहाँ पे अब वो पैसा ही रिकवर नहीं होगा। तो उन्नीस हज़ार तीन सौ करोड़ का यहाँ पे सॉरी उन्नीस सौ तीस करोड़ का लगभग यहाँ पे जो लोन है वो यहाँ पे बैंक ने राइट ऑफ कर दिया है। अगर ये इसको अगर अपन राइट ऑफ का मतलब क्या हुआ, उसको बुक से ही हटा दिया गया है, वो पैसा अब रिकवरेबल नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे हम लोग इसको और इंक्लूड कर लेते तो अपने एन पी ए और हाई हो जाते, ठीक है ना। एन पी ए बेसिकली यहाँ पे पैसा नहीं दे रहे और राइट ऑफ का मतलब हुआ कि अब कभी रिकवरेबल है ही नहीं वो, तो ये सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो इससे अभी लोन बुक वगैरह साफ होती है, बट यहाँ पे ओवरऑल प्रॉब्लम क्या होती है कि ये ऐसे इतने करोड़ों के लोन जब रिकवरेबल नहीं होते ना तो फिर ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल ये जो परफॉर्मेंस है वो ठीक ठाक ही रही है। ओवरऑल यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये असेट क्वालिटी और ये सारी चीज़ें में यहाँ पे प्रॉब्लम दे ही रहा है। अब अगर हम बात करें इनके थोड़े बहुत E P S ratio, P ratio, P B ratio की, तो वो सारी चीज़ें और वैल्यूएशंस वगैरह देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस है। चलिए, वैल्यूएशंस में सबसे इंपॉर्टेंट होता है नेटवर्थ। नेटवर्थ इसलिए ज़रूरी है, ये जो कि है टोटल इक्विटी का जो अपन टोटल लेते हैं तो वो नेटवर्थ होता है। सत्रह हज़ार चार सौ करोड़ की इनकी नेटवर्थ है। अभी हम इसको मार्केट कैप से डिवाइड करेंगे तो अपने को आता है यहाँ पे प्राइस टू बुक रेशो। तो अगर आप देखोगे तो अभी इसका जो मार्केट कैप है वो करीबन सैंतालीस हज़ार करोड़ चल रहा है। तो सैंतालीस हज़ार करोड़ को जब आप यहाँ पे सत्रह हज़ार चार सौ करोड़ से डिवाइड करोगे तो लगभग जो अपने को मार्क प्राइस टू बुक ratio आएगा सत्रह हज़ार चार सौ करोड़ से डिवाइड करने पे, तो वो लगभग price to book ratio two point seven कुछ आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये वाला आप मत रेफर कीजिएगा क्योंकि ये पुराना होता है। वहीं पे पी रेशो की बात करें तो अगर अपन देखें अभी यहाँ पे जो बैंक ने एफ वाई ट्वेंटी वन का जो इनका पी ई पी एस है वो थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन है, उसको टू नाइन्टी सेवन से जब अपन डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे जो अपने को मिलेगा वो करीबन इक्कीस का पी है। तो ओवरऑल वैल्यूएशंस के टर्म में तो ये ठीक है, बट यहाँ पे एसेट क्वालिटी में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे जैसे ये एन पी ए वगैरह बढ़ रहे हैं और उसी के अलावा यहाँ पे कलेक्शन एफिशिएंसी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे अब आउटलुक ख़राब करती है। और उसी के अलावा ये बैंक वगैरह में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जब होगी जब अगर यहाँ पे लॉकडाउन वगैरह जो बढ़ेंगे ना, इसके कारण सबसे ज़्यादा BANDHAN BANK जैसे जो छोटे छोटे बैंक है ना इनको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि इनकी जो एसेट क्वालिटी होती है ना ये इतनी स्ट्रांग नहीं होती है और इसमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें। वहीं पर अगर अपन बात करते हैं यहाँ पे BANDHAN BANK में थोड़े बहुत टेक्निकल्स की, तो वो भी जान लेते हैं।
और शेयर होल्डिंग पैटर्न पे भी अपन बात कर लेते हैं कि कैसे कैसे कुछ चेंजेस क्या क्या आए हैं। तो अगर आप देखोगे तो अभी ये सारे जो रिजल्ट्स हैं अब आए हैं, तो अब ये टू नाइन्टी सेवन इसका भाव चल रहा है, ठीक है। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि रिजल्ट्स इतने ख़राब है कि ये लगभग पाँच दस परसेंट नीचे गिर सकता है, ठीक है। तो लगभग आप यहाँ पे मान के चलो कि दो सौ अस्सी रुपये तक के तो भाव आ ही जाएंगे, ठीक है। दस परसेंट अभी अगर अपन देखते हैं तो लगभग दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी तो बैठ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो टेक्निकली वहीं पे अपने सब उथल पुथल हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछते हैं कि यहाँ पे क्या एक वो हो सकता है सपोर्ट, तो सपोर्ट यहाँ पे ढाई सौ रुपये से दो सौ चालीस का एक सपोर्ट हो सकता है। ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल यहाँ पे टेक्निकल में मैं इसलिए बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि रिजल्ट जब फंडामेंटल ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, इधर उधर हो जाते हैं, तो टेक्निकल सारे बदल जाएंगे, इसलिए अभी हम लोग ज़्यादा टेक्निकल की बात नहीं करेंगे। फिर बात करेंगे अगर अपन शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो उसमें भी देख लेते हैं क्या क्या चेंजेस आए हैं BANDHAN BANK के अंदर। तो ये देखेंगे हम लोग जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है अपना, वहीं पर अगर आप देखोगे प्रमोटर ने अपना स्टेक थोड़ा बहुत यहाँ पे कम किया है, बहुत ही zero point zero one, but वो बहुत ज़्यादा होता है। एफ I Is ने अपना स्टेक कम किया है और डी I Is ने भी अपना स्टेक कम किया है। तो लगभग शेयर होल्डिंग पैटर्न में ओवरऑल यहाँ पे बहुत ही नेगेटिव चीज़ है। सभी लोगों ने अपना स्टेक कम किया है, जितने भी तीन बड़े लोग होते हैं तो उन लोग ने अपना स्टेक कम किया है। डी I Is में देखें तो सबसे ज़्यादा जो बड़े बड़े शेयर होल्डर्स थे पहले, अगर आप देखोगे एक्सिस म्यूचुअल फंड था जिसने अपना पूरा का पूरा स्टेक बेच दिया, लगभग वन परसेंट से कम पे हो गया होगा। एफ I Is में बात करें तो यहाँ पे अगर अपन देखते हैं जो पहले एक बड़ा सोसाइटी जनरल था उसने अपना स्टेक बेच दिया है। अभी एक नया एफ I I आया है जो कि अभी नया ही कुछ फंड है, स्टिचिंग करके कुछ है, स्टिचिंग डिपॉजिट स्टिचिंग डिपॉजिटरी जो है ये आगे, आगे कुछ होगा। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल यहाँ पे कोई बड़ा इन्वेस्टर है नहीं। एक है कैलेडियम इन्वेस्टमेंट है जो इनका ओवरऑल एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है जिसका seven point seven nine percent का स्टेक है जो ओवरऑल मेंटेन्ड है। फिर ये सारी चीज़ें हैं। अभी अगर अपन बात करते हैं यहाँ पे ओवरऑल और कुछ कंसर्न्स और न्यूज़ की, तो यहाँ पे एज सच कुछ ज़्यादा न्यूज़ वगैरह है नहीं बैंक के रिलेटेड अभी, बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मैं हर बार बोलता हूँ छोटे छोटे बैंकों से दूर रहिए। और ये जो हाई ग्रोथ वाले बैंक होते हैं, जो हाई ग्रोथ यहाँ पे चाहते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या होती है, वो लोन बांट तो देते हैं बट वहाँ पे जब इनकी प्रॉब्लम होती है जब यहाँ पे वही लोन चुका नहीं पाते, क्योंकि जब भी कोई बैंक लोन ग्रोथ अचीव कर रहा है ना तो वो लोन की क्वालिटी पे यहाँ पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा है। तो ये सारी चीज़ें होती है। अभी जैसे ही यहाँ पे लोन्स अगर आप देखोगे ना तो एन पी ए यहाँ पे इनके बढ़ गए, तो इन लोग ने अपने आप अपनी लोन ग्रोथ को बहुत म्यूट कर दिया। बट पहले इन लोग ने इतनी एग्रेसिव ग्रोथ यहाँ पे अचीव करने की कोशिश करी जिसके कारण इनके पूरे के पूरे फाइनेंशियल सब हिल चुके। अब बात रहती है यहाँ पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वगैरह को क्या करना चाहिए, एक बार तो बेच देना चाहिए, ठीक है। किसी भी तरह के लोग हैं, अगर यहाँ पे मैं आपको बोल रहा हूँ कि दो सौ सत्तर तक तो भाव जाएगा तो उतना अगर आप झेल सकते हो तो ठीक है, बाकी आपको एक बार बेच देना चाहिए। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स को तो निकल जाना चाहिए क्योंकि अब ये स्टॉक वापस एक बेयरिश जोन में चला जाएगा। और दूसरी बात यह है कि अगर कोई लॉन्ग टर्म है जिसको यहाँ पे अपने शेयर बेचने हैं तो वो किस लेवल का वेट कर सकता है, तो वापस ये लेवल अगर आपको दिखते हैं तीन सौ रुपये तक के लेवल अगर वापस आते हैं थोड़े टाइम के अंदर, तो आप यहाँ पे उसका आप उस पर निकाल सकते हैं। बाकी फ्रेश बाइंग की बिल्कुल सलाह नहीं रहेगी। और किसी शॉर्ट टर्म आदमी को यहाँ पे थोड़ा बहुत इसको शॉर्ट सेल करना है तो वो पी रेशो मतलब सॉरी वो अगर अपना पुट वगैरह खरीद के कर सकता है और दूसरा यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग अपने इंट्राडे में भी कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल यहाँ पे जो कलेक्शन एफिशिएंसी वगैरह थी ये सारी चीज़ें हम लोग ने देख ही ली है, बट यहाँ पे मैं बोलूँगा कि ये थोड़ा बैंक में अभी प्रॉब्लम है और आने वाले टाइम में बेयर जोन में चला जाएगा। ये वीडियो यहीं खत्म होता है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को। और आज हम लोग ने सभी सारी चीज़ें जान ली है BANDHAN BANK से रिलेटेड। तो इसी तरह के सभी FUNDAMENTAL ANALYSIS के लिए आप हमारे चैनल को ज्वाइन करें और हमें Telegram पे भी ज्वाइन करें। किसी भी तरह की अगर आपको कोई भी स्टॉक क्वेरी है तो आप यहाँ पे हमें WhatsApp कर सकते हैं, जिसका हम लोग ने लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। हम लोग आपकी सभी यहाँ पे क्वेरीज वगैरह का और जो भी आपको कोई डाउट है स्टॉक मार्केट से रिलेटेड किसी भी तरह का, तो हम लोग यहाँ पे आपका सॉल्व करेंगे। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल का और आपका बहुत बहुत धन्यवाद।